हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करते हैं आप लोग काफ़ी अच्छे होंगे। इंडिया वेस्ट इंडीज के बीच जो फोर्थ टी ट्वेंटी का मैच खेला जाएगा, इस मैच में ग्रैंड लीग की चार टीम कॉम्बिनेशन बताने वाला हूं। साथ में ग्रैंड लीग के टॉप रैंक प्रेडिक्शन भी करूंगा, जिसकी मदद से आप अपने टीम को रैंक करा सकते हो। क्योंकि अभी तक आपने जो तीन टी ट्वेंटी का मैच देखा, इन दोनों के खिलाफ स्टार्टिंग से लोग इंडिया के फेवर में टीम बना रहे थे, लेकिन मैच कुछ अलग ही हो रहा था। तीनों मैच में वेस्ट इंडीज़ के जो प्लेयर है अच्छा खासा परफॉर्म किए हैं, जबकि ये match Central Broward Regional Park में वेस्ट इंडीज़ में मैच होने वाला है और इस ग्राउंड पे इंडिया का ऐसे ही दबदबा रहता है, जबकि ये मैच इंडिया के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट मैच है। किसी भी हाल में मैच को विन करना है और मुझे लगता है कि आसानी से इस मैच को विन करने वाले हैं, क्योंकि इस ग्राउंड पे कई सारे इंडिया का मैच हुआ है, वेस्ट इंडीज़ सौ पे ही कई बार ऑल आउट हो चुके हैं। तो इसलिए आपको एक एक प्लेयर का कंडीशन बता दूंगा कि टॉस के बाद कब किसको ट्राई करने हैं। साथ में चार ग्रैंड लीग का टीम कॉम्बिनेशन बताऊंगा, जिसकी मदद से आप अपने टीम को रैंक करा सकते हो। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, वीडियो को बिना स्किप किए देखना और एक लाइक कर देना। जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को दबा देना, ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन में मिलता रहे। जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो है मेरा टेलीग्राम ज्वाइन करना, क्योंकि टॉस के बाद कोई भी न्यूज़ अपडेट आते हैं वो बताया जाता है, साथ में ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की फाइनल टीम भी दिया जाता है, तो आप आसानी से ज्वाइन हो सकते हो। आप वीडियो देख रहे हो, आपको कमेंट बॉक्स दिख रहा है, यहाँ पे क्लिक करोगे आपको फर्स्ट जो पिनअप लिंक मिलेगा वहाँ से ज्वाइन हो जाओ, या आप जाओ डिस्क्रिप्शन में मोर का ऑप्शन दिख रहा है वहाँ पर क्लिक करोगे तो आपको मेरा टेलीग्राम का लिंक दिख जाएगा, वहाँ से आप आसानी से मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो। वीडियो स्टार्ट करते हैं। पिच रिपोर्ट मैं उतना डीपली कवर नहीं करने वाला हूं, ऑलरेडी मैं इस पे वीडियो बना चुका हूं, आप मेरा पिछला वीडियो देख सकते हो। टोटल इस ग्राउंड पे जो ग्यारह मैच खेले गए हैं, फर्स्ट बैटिंग करने वाले नौ और सेकंड बैटिंग करने वाले दो मैच को विन किए हैं। तो फर्स्ट बैटिंग करने वाले जो टीम टॉस जीतेंगे वही बैटिंग करेंगे और उनको जीतने की ज़्यादा संभावना रहती है। ये बैटिंग सपोर्ट पिच है, जबकि एवरेज स्कोर ठीक ठाक है, एक सौ पैंसठ का है। हाई स्कोर आप देख सकते हो दो सौ पैंतालीस का है, जो कि वेस्ट इंडीज़ का है। लो स्कोर न्यूजीलैंड का है। स्कोरिंग पैटर्न जो बिलो एक सौ पचास तीन बार बने हैं वो वेस्ट इंडीज़ का ही है और इंडिया के खिलाफ बने हैं, जबकि नॉर्मल अगर हाई स्कोर देखोगे तो एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे चार बार और एक सौ नब्बे प्लस तीन बार बने हैं। तो रन भी यहाँ पे ठीक ठाक बनता है, मतलब बैटिंग अच्छा खासा हो जाता है। जबकि इस ग्राउंड पे जो इंडिया के मैच हुए हैं दो हज़ार बाईस में दो मैच खेले हैं और दोनों मैच का आप रिकॉर्ड देख सकते हो। यहाँ पे इंडिया जो पहले बैटिंग करके एक सौ अट्ठासी रन मारे थे, यहाँ पे कुलदीप यादव को तीन विकेट, अक्षर पटेल को तीन विकेट, इसकी तरफ से हिटमायर अकेला यहाँ पे छप्पन रन मारे थे। वेस्ट इंडीज सौ पे ही ऑल आउट हो गए थे। उसके बाद एक और मैच हुआ था दो हज़ार बाईस में ही, जो कि अगस्त महीने में ही हुआ था। यहाँ पे इंडिया एक सौ इक्यानवे रन मारे थे पाँच विकेट पर, वेस्ट इंडीज एक सौ बत्तीस पे ही पूरी टीम ऑल आउट हो गए। इसके सारे प्लेयर का परफॉर्म आप देख सकते हो। यहाँ पे अल्जारिया जोसेफ को दो विकेट, अखिल हुसैन को दो विकेट, जबकि इंडिया की तरफ से सूर्या कुमार, संजू सैमसंग और अक्षर पटेल दो विकेट बीस रन, अर्शदीप सिंह दो विकेट, रवि बिश्नोई दो विकेट। और उससे पहले 2019 में दो मैच हुआ है इंडिया के खिलाफ, उसमें जितने भी प्लेयर अभी खेल रहे हैं वो सब अवेलेबल नहीं थे, इसलिए मैं उसका रिकॉर्ड नहीं दिखाया हूँ। और यहाँ पे आप बस रन देख सकते हो और विकेट देख सकते हो। तो इंडिया एक सौ पैंसठ रन मारे थे, वेस्ट इंडीज़ चेस करने में 100 ही रन बना पाए और 9 विकेट गिर गया था। उससे पहले वेस्ट इंडीज़ पहले बैटिंग किए, अंठानवे ही रन बना पाए, इंडिया छः विकेट पर चेस कर लिए। तो यहाँ पे जो चार मैच इस ग्राउंड पे खेले हैं इंडिया के खिलाफ, तो आप देखोगे पहले मैच में अच्छा इंडिया परफॉर्म किए, वेस्ट इंडीज़ सौ पे ही ऑल आउट हो गए। उसके बाद भी इंडिया अच्छा परफॉर्म किया, यहाँ पे एक सौ बत्तीस ही रन बना पाए और पूरी टीम ऑल आउट हो गए। यहाँ पे भी सौ पे ही पूरी टीम वेस्ट इंडीज़ का ऑल आउट हो गए, जबकि पहले बैटिंग किए तो अंठानवे पे ही चार विकेट गिरा। तो तो अब चलते हैं जो लास्ट के कुछ मैच जो खेले गए हैं, इसको आप यहाँ पे टोटल छप्पन विकेट गिरे हैं, मतलब विकेट उतना ज़्यादा नहीं गिरते हैं, लेकिन वेस्ट इंडीज़ जैसी टीम ऑल आउट हो जाते हैं, जबकि पेसर को चौंतीस विकेट और स्पिनर को बाईस विकेट। स्पिनर सपोर्ट है जबकि पेसर को ज़्यादा हेल्प मिलता है। तो इंडिया की तरफ से बॉलिंग लाइनअप में आपको एक आध प्लेयर चेंज देखने को मिलेगा। हेड टू हेड में अठारह मैच इंडिया विन किए हैं और दस मैच को वेस्ट इंडीज़ विन किए हैं। तो रिसेंट का जो हाल है वो वेस्ट इंडीज़ का ठीक ठाक है।
अगर आप चाहते हैं आसानी से ग्रैंड लीग विन करना तो फिर बल्लेबाजी एप्लीकेशन पे आ जाए। यहाँ पे पहले डिपॉजिट में आपको 10 परसेंट रियल कैश मिलते हैं। आप जब डिपॉजिट पे जाओगे तो आपको दो कोड मिलेंगे। यहाँ पे आपको दस सौ रुपये से एक लाख डिपॉजिट करते हो तो यहाँ पे आपको पाँच सात परसेंट बोनस के रूप में मिल सकता है अगर आप ये कोड यूज करते हो यहाँ पे अप्लाई करके। जबकि आपको दस परसेंट रियल कैश लेना है तो आप B B one zero use कर लेना, यहाँ पे अप्लाई करके आप डिपॉजिट करोगे तो आपको दस परसेंट रियल कैश मिल जाएंगे। साथ में मिलता है यहाँ पे तीन लाख का ग्रैंड लीग, जो कि मेंबर कम होता है और सबसे बड़ी बात होती है कि आप 10 परसेंट रियल बोनस भी यूज कर पाते हो। यहाँ पे मिलता है सत्तर मेंबर, चालीस मेंबर, अस्सी मेंबर, इस तरह के मिनी ग्रैंड लीग, और हर एक कॉन्टेस्ट में दस परसेंट जो है वो बोनस यूज हो जाता है और एक बड़े लेवल में प्राइज मिलता है। मेंबर कम रहने के कारण एक नॉर्मल टीम बनाकर भी आप विन कर सकते हो। तो प्रॉफिट बनाना यहाँ काफ़ी आसानी है। जबकि आप चाहते हो ग्रैंड लीग का टीम कॉम्बिनेशन बनाना और एक रुपये दस रुपये से खेलना चाहते हो तो आप फिर बल्लेबाजी बेस्ट एप्लीकेशन है। आप पच्चीस टीम बनाकर, टीम कॉम्बिनेशन बनाकर आप ज्वाइन कर सकते हो। एक तो एंट्री फी कम रहेगा तो आपका कोई डरने की ज़रूरत नहीं है, साथ में एक बड़े लेवल पे प्राइस मिलता है और आसानी से विन भी हो जाती है। आप head to head small league खेलते हो तो यहाँ पे कमीशन बहुत ही कम रहता है। आप ये समझो कि एक कॉन्टेस्ट में पाँच सौ छः सौ रुपये सेव कर लेते हो, तो इसलिए यहाँ पे आसानी से प्रॉफिट बन जाता है। यहाँ पे यूनिक मिलता है स्टैट फैंटेसी, जो कि आपको उसी मैच से रिलेटेड ढेर सारे सवाल मिलते हैं। जैसा कि आप देख रहे हो, ये है इंडिया और वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ जो मैच है उसमें एक सवाल है, West Indies will win the T twenty match against India. तो आपको यहाँ पे दो ही तरह से जवाब देना है, ट्रू और फॉल्स के। मतलब कि ये सवाल दिया है कि वेस्ट इंडीज़ इंडिया के खिलाफ मैच विन करेंगे, तो आपको क्या लगता है? मुझे लगता है कि इंडिया विन करेंगे तो मैं फॉल्स पे जाता हूँ, मतलब कि नहीं पे जाता हूँ। आपको अगर लगता है कि वेस्ट इंडीज़ विन करेंगे तो आप फॉल्स ट्रू पे जा सकते हो। अब ज्वाइन कैसे करना है, तो यहाँ पे पाँच रुपये से स्टार्ट होता है और यहाँ पे कॉन्टेस्ट दिख रहा है। अगर आपको ज़्यादा खेलना है यहाँ पे स्क्रॉल करोगे आपका इन्वेस्ट बढ़ जाता, इन्वेस्टमेंट बता दिया जाता है और आपको रिटर्निंग प्रॉफिट कितना मिलने वाला है वो भी आपको शो होता है। तो आप आसानी से इंटर करके आप पैसे को ज्वाइन कर सकते हो। साथ में आप जब लाइव मैच देखते रहे हो, जब आप लाइव मैच देखते रहोगे तो आपको पता चलेगा कि कितने रन बने हैं, कितने विकेट गिरे हैं और कौन टीम मैच जीतने वाले हैं। तो इस तरह के आपको ढेर सारे सवाल मिलेंगे। अगर आप इंग्लिश नहीं जानते हो, लैंग्वेज चेंज करके हिंदी कर सकते हो और आसानी आसानी सवालों के जवाब प्ले नाउ पे जाकर ट्रू और फॉल्स में जवाब देकर पैसे को डबल कर सकते हो और ढेर सारे पैसे कमा सकते हो। तो बेस्ट एप्लीकेशन है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर ज्वाइन हो जाओ। अब मैं डायरेक्ट टीम बनाता हूं और यहीं पे सारा कंडीशन समझा दूंगा। विकेट कीपर में निकोलस पूरन है, संजू सैमसन है और जोनासन चार्लेज है। तो ये तीन प्लेयर तो फिक्स है कि खेलने वाले हैं इस मैच में। बात ईशान किशन का इस मैच में रिटर्निंग हो सकता है। शुभम गिल लगातार फ्लॉप जा रहे हैं तो ज़्यादा सेफ ऑप्शन ईशान किशन ही रहेंगे, जबकि ये रिटर्निंग आएंगे तो इनका परफॉर्म भी अच्छा आने वाला है। पहले बैटिंग करते हैं तो आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, जबकि चेस करते हैं तो जिस तरह इस ग्राउंड का आपको परफॉर्म दिखाया, वेस्ट इंडीज़ सौ पे ही ऑल आउट हो जाते हैं। तो वेस्ट इंडीज़ जब पहले बैटिंग करके अगर स्कोर ही कम खड़ा करते हैं तो फिर ये ओपनर बैट्समैन है, ओपनिंग करेंगे तो इस उस कंडीशन में इन इस पर कोई प्रेशर नहीं रहेगा, ये आसानी से रोक कर रन बना जाएंगे और ये ग्रैंड लीग के पिक बनेंगे। तो इसलिए चेस करते हैं या फर्स्ट बैटिंग करते हैं तो जो मैं चार ग्रैंड लीग की टीम बनाऊंगा तो पहले टीम की बात कर रहा हूँ, बारीकी से मैं समझाऊंगा। जबकि यहाँ पे आपको चार्लेज और संजू सैमसन है, तो यहाँ पे देखो चार्लेज का पूरा उम्मीद रहता है कि इनकी बैटिंग आ ही जाती है, क्योंकि फर्स्ट डाउन बैटिंग करते हैं और इस ग्राउंड पे इनका 40 का एवरेज स्कोर भी है। पाँच मैच का कह रहा हूँ, एक आध मैच का नहीं, मतलब कि इस ग्राउंड पे सबसे बेस्ट अगर देखा जाए वेस्ट इंडीज़ की तरफ से तो चार्लेस का ही परफॉर्म है। भले इंडिया के खिलाफ चले ना चले, वैसे अभी तक जो तीन मैच हुए हैं तीनों मैच में फ्लॉप गए हैं। उससे पहले का आप रिकॉर्ड देखोगे तो इसका बावन का एवरेज स्कोर जो कि इंडिया के खिलाफ है तीन मैच में, तो काफ़ी गजब के प्लेयर हैं, आप पिक कर सकते हो क्योंकि इनका बैटिंग भी आ, बैटिंग भी पूरी तरह से मिलने वाली है। बात आती है संजू सैमसन की, ये अगर इंडिया चेस करते हैं तो फिर इनको पूरी तरह से फ्लॉप बना सकते हो। आप चार टीम बनाओगे, चारों टीम में फ्लॉप बना सकते हो। जबकि बैटिंग पहले करते हैं इंडिया तो इनकी बैटिंग आ सकती है, उसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले बता दूं, अगर ईशान किशन नहीं खेलते हैं तो संजू सैमसन विकेट कीपर करेंगे और विकेट कीपर में आपको कैश से भी पॉइंट दे सकते हैं। तो उसके बारे में क्या करेंगे तो उसका हम कंडीशन समझेंगे टॉस पे। इंडिया पहले बैटिंग करते हैं तो आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। तो पहली मैं ग्रैंड लीग की टीम बना रहा हूँ, तो वहाँ पर देखो पहले मैं फिक्स प्लेयर को अपने टीम में रखूँगा जो प्लेयर लगातार परफॉर्म करते आ रहे हैं। तो मैं निकोलस पूरन को लिया, अगले प्लेयर तिलक वर्मा को ले लिया हूँ क्योंकि ये भी तीनों मैच में परफॉर्म दिए हैं। और उसके बाद मैं सूर्या कुमार को भी ले लेता हूं क्योंकि दो मैच में परफॉर्म दिए, एक मैच में फ्लॉप गए हैं, जबकि इस मैच में इनका परफॉर्म आने वाला है और वो कैसे आएगा वो बताऊंगा। अगले बोलूँ हार्दिक पांड्या को ले लेता हूँ, हार्दिक पांड्या हो गया और अगले प्लेयर युजवेंद्र चहल और अल्जारिया जोसेफ को ले लिया। तो ये मान लेते हैं कि ये मेरा फिक्स प्लेयर है। इन फिक्स प्लेयर को आप चार टीम में ट्राई कर लेना, क्योंकि फिर से उम्मीद करते हो कि इन दोनों का परफॉर्म आ जाए तो फिर आपको टीम काफ़ी यूनिक बनाना पड़ेगा, क्योंकि आपको मालूम है कि ये छः प्लेयर सभी के टीम में होंगे, लगभग 95% लोगों के टीम में होगा और आप भी अपने टीम में रख रहे हो, तो फिर आपको यूनिक टीम बनाना होगा। और देखो मैं चार टीम बनाऊंगा तो चारों टीम का कंडीशन अलग होगा। ये मेरी पहली टीम है तो इसलिए आपको बारीकी से समझना होगा। तो आपको यहाँ पे यूनिक टीम कैसे बनानी है, तो अब चलते हैं फिर से टीम पे, विकेट कीपर में आते हैं और जनरली विकेट कीपर से लोग एक ही लोग एक ही प्लेयर के साथ जा रहे हैं जिनका 93% सिलेक्शन है। तो अगले प्लेयर जितने भी हैं सारे को इग्नोर कर रहे हैं। ईशान किशन खेलेंगे तो मैं पहले टीम में ईशान किशन को ट्राई करूँगा, फिलहाल नहीं है तो मैं चार्लेस के साथ जा रहा हूँ। एक तो देखो इनका परफॉर्म इस ग्राउंड पे अच्छा है, इंडिया के खिलाफ भी अच्छा परफॉर्म है, लास्ट के तीन मैच को छोड़कर देखोगे तो बावन का एवरेज है, तो ठीक प्लेयर हैं, इनको पूरा अपॉर्चुनिटी है बैटिंग करने का, परफॉर्म कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन में आते हैं, बैटिंग सेक्शन में देख लेते हैं कि अगर ईशान किशन नहीं खेलते हैं तो शुभम गिल रहेंगे। शुभम गिल का सिलेक्शन घट गया है, पहले मैच में आपने देखा 20 से 25% इनका कैप्टन वाइस कैप्टन सिलेक्शन था, तो इस मैच में अगर खेलते हैं तो ज़्यादा उम्मीद रहेगा कि इनका परफॉर्म आ जाए। खासकर पहले बैटिंग करेंगे तो इनका तगड़ा परफॉर्म आ सकता है। इनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन पहले टीम में बनाना, आगे टीम बताऊंगा। तो फिलहाल मैं अपने टीम में रख रहा हूं और यहाँ पे ईशान किशन को नहीं रखा हूं। अगर ईशान किशन खेलेंगे तो ईशान किशन को रखना, शुभम गिल खेलेंगे तो शुभम गिल को, इसलिए मैं इनको पिक कर रहा हूँ। अगले प्लेयर मैं हेटमायर को लूँगा। हेटमायर का इस ग्राउंड पे अच्छा परफॉर्म है, ज़्यादातर लोग जो है वो ब्रेंडन किंग के साथ जाएंगे। ब्रेंड ब्रेंडन किंग का अक्सर वेस्ट इंडीज पहले बैटिंग करते हैं तो ही परफॉर्म आता है, चेस करने में अक्सर ये फ्लॉप हो जाते हैं। यहाँ पे सबसे बड़ा सस्पेंस रहेगा कि अगर यहाँ पे अवेश खान खेलते हैं, क्योंकि इस ग्राउंड पे पेसर को ज़्यादा सपोर्ट है तो खिला भी सकते हैं, क्योंकि मुकेश कुमार लगातार फ्लॉप जा रहे हैं तो उसकी जगह पे इनको ट्राई किया जा सकता है स्ट्रॉन्ग करने के लिए, और इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट मैच भी है। तो अवेश खान खेलते हैं तो आप सीधा से ये मानो कि इनको फ्लॉप कर देना, क्योंकि मैं जहां तक रिकॉर्ड देखा हूं तीन मैच आमने सामने खेले हैं, तीनों मैच में अवेश खान ही ब्रेंडन किंग को आउट किए हैं। तो देखो अवेश खान स्टार्टिंग में मतलब पावर प्ले में भी बॉल करते हैं और डेथ में भी करते हैं, तो अवेश खान खेलेंगे, अब ब्रेंडन किंग को आंख बंद करके ड्रॉप कर देना, आप पूरे चार के चार टीम में ट्राई नहीं करना। तो आप कंडीशन समझ गए। तो फिलहाल मैं ब्रेंडन किंग को नहीं ले रहा हूँ, यहाँ पे लिया हूँ हेटमायर को। साथ में आ जाता हूँ ऑलराउंडर सेक्शन में, इस मैच में अक्षर पटेल और रोस्टन चेस को लूँगा। पिछले मैच में रोस्टन चेस का परफॉर्म नहीं आया था क्योंकि इनकी बैटिंग ही नहीं आई थी, और दूसरा है कि बॉलिंग किए थे, काफ़ी किफ़ायती बॉलिंग किए थे वेस्ट इंडीज़ की तरफ से, जबकि इसका कई सारे बॉलर हैं अच्छा खासा ठुका गए थे, लेकिन रोस्टन चेस का इंडिया के खिलाफ परफॉर्म अच्छा रहता है, इसको मैं ले रहा हूँ क्योंकि आपको यूनिक टीम बनानी है, क्योंकि छः प्लेयर मैं सेफ ले लिया हूँ। तो क्योंकि ये टीम वहाँ पर ज्वाइन करेंगे जहाँ एक करोड़ मेंबर वाली कॉन्टेस्ट है, तो वहाँ पर ज्वाइन करेंगे तो रिस्क भी उसी हिसाब से लेना है। तो रोस्टन चेस को हमने ले लिया। बॉलिंग सेक्शन में आते हैं, दो ही बॉलर हम पिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखो एक तो युजवेंद्र चहल की जगह पे अगर रवि बिश्नोई खेलते हैं तो रवि बिश्नोई को आप ट्रम्प कार्ड यूज कर सकते हो, फिलहाल मैं कुलदीप यादव को लिया हूँ और अगले प्लेयर जो ओबेड मैकॉय की जगह पे स्मिथ अगर खेलेंगे तो स्मिथ को आप ले लेना और साथ में अवेश खान, ये दोनों प्लेयर को ट्राई कर सकते हैं, दोनों खेलेंगे तो फिर आप यहाँ पे हार्दिक पांड्या को ड्रॉप कर सकते हो। क्योंकि यहाँ पे देखो कंडीशन क्या रहेगा कि अवेश खान खेलेंगे तो ये स्टार्टिंग में बॉल करेंगे। अभी तक क्या था कि ओपनर बॉलर जो मुकेश कुमार और अर्शदीप सिंह है, तो यहाँ पे अर्शदीप सिंह तो ओपनिंग बॉलिंग करते थे, साथ में हार्दिक पांड्या ओपनिंग बॉलिंग करते हैं, तो इसका परफॉर्म आने की ज़्यादा संभावना रहती है। लेकिन जब अवेश खान खेलेंगे तो ये स्टार्टिंग में बॉल करेंगे, दूसरी है कि डेथ में भी बॉल करेंगे, तो उस कंडीशन में क्या होगा कि हार्दिक पांड्या को बॉलिंग ही ना मिले या ये दो ही ओवर करेंगे, तो उस कंडीशन में अक्षर पटेल का परफॉर्म आने की ज़्यादा संभावना रहेगी, तो अक्षर पटेल को आप ट्राई कर सकते हो। हाँ, हार्दिक पांड्या पहले इंडिया बैटिंग करते हैं तो ये बैटिंग से पॉइंट दे सकते हैं, तो उस कंडीशन में ले लेना। फिलहाल मैं पहले टीम में इनको हार्दिक पांड्या को उस कंडीशन में नहीं ले रहा हूँ, मैं ये मानकर टीम बना रहा हूँ कि अवेश खान इस मैच में खेलने वाले हैं, क्योंकि हमें यूनिक टीम बनानी है। तो फिलहाल मैं यूनिक टीम में अवेश खान को ले लिया हूँ। फिलहाल ये नहीं खेल रहे हैं तो अर्शदीप सिंह को ही मजबूरन लेना पड़ेगा। तो फिलहाल ये मेरी एक ग्रैंड लीग की टीम तैयार हो गई। तो आप देखोगे कि हद तक यूनिक टीम है, क्योंकि चार्लेज और हेटमायर का काफ़ी लो सिलेक्शन रहेगा, साथ में गिल का भी लो सिलेक्शन हो गया है और ये रोस्टन चेस रहेंगे और अक्षर पटेल। तो ये पांच प्लेयर ऐसे हैं जो कि पूरी तरह से लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर हैं और इनको आप ट्रम्प कार्ड के तौर पर यूज कर सकते हो कि तो ये जो पांच प्लेयर है ना, ये आपको यूनिक बनाता है, क्योंकि बाकी जो आप प्लेयर पिक किए हो वो सेफ प्लेयर है, जिसमें हमने हार्दिक पांड्या को ड्रॉप कर दिया। तो आप ये कहोगे कि ये जो आपके प्लेयर हैं ये छः प्लेयर पूरे सेफ हैं, तो इसलिए हमने पांच प्लेयर रिस्की लिया है और रिस्की मैं ऐसे तुक्के के बेस पे नहीं लिया है, इसके लिए काफ़ी रिसर्च किया हूँ। तो ये मेरी पहली ग्रैंड लीग की टीम है। अब कंडीशन समझ गए हो कि अवेश खान खेल रहे हैं तो यहाँ पे ब्रेंडन किंग को मैं ड्रॉप किया हूँ। कैप्टन वाइस कैप्टन कैसे बनाना है, तो सबसे पहले समझो कि जब आप एक करोड़ मेंबर वाले कॉन्टेस्ट में ज्वाइन कर रहे हो तो यहाँ पे अगर इंडिया पहले बैटिंग करते हैं तो शुभम गिल और सूर्या कुमार ज़्यादा सेफ रहेंगे कैप्टन के ऑप्शन, जबकि अक्षर पटेल रोस्टन चेस को आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। वेस्ट इंडीज़ की तरफ से अगर स्मिथ खेलते हैं तो उनको आप वाइस कैप्टन बना सकते हो, नहीं तो अक्षर पटेल को वाइस कैप्टन बना सकते हो। तो फिलहाल ये मेरी पहली ग्रैंड लीग की टीम है। सेकेंड ग्रैंड लीग की बात करें तो वैसे देखा जाए तो उतना ज़्यादा यूनिक नहीं है ये टीम, अगर काम भी करता है तो टॉप एक रैंक पे नहीं आ सकता है। देखने में ही लग रहा है कि ये उतना ज़्यादा यूनिक नहीं है, इसमें कुछ प्लेयर का यूनिक करना होगा। जैसा कि आप देख रहे हो कुलदीप यादव है, कुलदीप यादव की जगह पे फिर से आप युजवेंद्र चहल को ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे अल्जारिया जोसेफ की जगह पे आप इनको जो ओवेड मैकुआई या सिफर्ट को ट्राई कर सकते हो, या आप सीधा से अगर आप एक बड़ा रिस्क लेते हो तो हार्दिक पांड्या को ड्रॉप करके यहाँ पे रोमी पॉवेल को ले ले, या उससे ज़्यादा बेस्ट होगा कि आप फिर से यहाँ पे युजवेंद्र चहल को ट्राई कर लें, क्योंकि ये जो कैप्टन वाइस कैप्टन बनाया हूँ उस कंडीशन में कि इंडिया का परफॉर्म अच्छा खासा आने वाला है, तो ये इंडिया पहले बैटिंग करेंगे तभी इस टीम को यूज कर सकते हो। वैसे सेकेंड मैच के लिए भी सेफ हैं क्योंकि फॉर्म में है वेस्ट इंडीज़ के प्लेयर। पूरन लगातार परफॉर्म करते आ रहे हैं। और उसकी जगह पे हेटमायर और चार्लेस को मैं कॉमन रखा हूँ, जो कि काफ़ी हार्ड हिटर बैट्समैन है। मतलब कि जब टॉप के तीन बैट्समैन को वेस्ट इंडीज़ की तरफ से रखा हूँ तो वेस्ट इंडीज़ पहले भी बैटिंग करते हैं तो रन आ सकते हैं, तो उस कंडीशन में सेकेंड इनिंग में भी ये टीम को ट्राई कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा यूनिक करना होगा। जैसे कि हार्दिक पांड्या का हायर सिलेक्शन है, वैसे ये सबसे ज़्यादा सेफ ऑप्शन है। ऑलराउंडर सेक्शन में बैटिंग भी अपने आप को प्रमोट कर लेते हैं और बैटिंग भी इनका जितने चौथे नंबर पे है तो आ ही जाती है, जबकि बॉलिंग भी पूरे चार ओवर फेंकते हैं, विकेट भी मिल रहा है, तो इसलिए सेफ हैं। तो सभी के टीम में होंगे, आप रिस्क रिस्क लेते हो क्योंकि आपको भी पता है कि ग्रैंड लीग की टीम में रिस्क थोड़ा लिया जाता है, तो हम ग्रैंड लीग की टीम में ड्रॉप करते हैं। तो इसकी जगह पे आप सिंपली रोमी पॉवेल को ले सकते हो, वो भी हीटर बैट्समैन है और वेस्ट इंडीज़ की तरफ से कंसिस्टेंट प्लेयर है। रोमी पॉवेल का भी सिलेक्शन काफ़ी हाई है, तो ज़्यादा यूनिक रहेगा कि आप युजवेंद्र चहल को ट्राई कर ले या इसकी जगह पे कोई और प्लेयर देख लेना जिनका सिलेक्शन लो रहेगा। खासकर अगर संजू सैमसन को ले लेते हो तो संजू सैमसन आपको विकेट से पॉइंट दे सकते हैं और इंडिया पहले बैटिंग कर रहे हैं तो उनकी बैटिंग आ सकती है। तो आप संजू सैमसन को अगर विकेट कीपर में ट्राई करते हो तो तीन विकेट कीपर मिल जाएंगे जो कि आपको यूनिक टीम बनाने में काफ़ी मदद करेंगे और ये हद तक यूनिक बन जाएगी, क्योंकि सबसे ज़्यादा लोग पूरन के साथ ही जाएंगे और पूरन के अलावा किसी भी प्लेयर को टच नहीं करेंगे। या ऐसा कर सकते हो कि अगर ईशान किशन खेलते हैं तो ईशान किशन को ले लेना, ओपनर बैट्समैन है, कुछ ना कुछ तो रन दे ही देंगे, साथ में विकेट कीपर से भी पॉइंट देंगे। नहीं शुभम गिल खेलेंगे तो शुभम गिल के साथ जा सकते हैं। थर्ड ग्रैंड लीग की टीम की बात करें तो ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ही काफ़ी यूनिक है। साथ में बॉलिंग सेक्शन में वेस्ट इंडीज़ की तरफ से दोनों यूनिक प्लेयर है जिनका सिलेक्शन काफ़ी लो रहेगा और सूर्या कुमार को सिर्फ रखा हूँ। इंडिया पहले बैटिंग करते हैं तो आप ये मानकर चलते हो कि स्टार्टिंग में विकेट गिर सकते हैं, तो स्टार्टिंग में ओवेड मैकवाई बॉल करते हैं तो इनको विकेट मिलेगा, तो इसके टॉप ऑर्डर को ड्रॉप किया हूँ, जबकि ये भी फर्स्ट डाउन बॉलिंग कराते हैं तो इसलिए इनको भी रखा हूँ और टॉप ऑर्डर इनका क्लैश कर रहा है तो दोनों टॉप ऑर्डर के बॉलर को रखा हूँ। और यहाँ पे आप देख लेना सूर्या कुमार को कॉमन रखा हूँ, अक्षर पटेल को कैप्टन बनाया हूँ, क्योंकि हार्दिक पांड्या के बाद अक्षर पटेल ही संभालेंगे। तो इस टीम में आप ज़्यादा से ज़्यादा संजू सैमसन को विकेट कीपर से ट्राई कर सकते हो, क्योंकि हार्दिक पांड्या के बाद संजू सैमसन ही बैटिंग करने आएंगे और संजू सैमसन की जगह बाद अक्षर पटेल बैटिंग करेंगे और अक्षर पटेल बैटिंग से अच्छा हिटिंग करते हैं और रन भी बनाते हैं। और साथ में चार ओवर पिछले मैच में बॉलिंग फेंके थे, काफ़ी किफ़ायती बॉलिंग फेंके थे, एक विकेट मिला था। इस मैच में भी विकेट मिलने की ज़्यादा संभावना रहेगी, इसलिए मैं कैप्टन बनाया हूं। जबकि वेस्ट इंडीज़ की तरफ से फिर से हेटमायर को कॉमन रख के आप इनकी जगह पे पावेल को ट्राई कर सकते हो इस टीम में। इस टीम में आपको दो चेंज करने को मिलेगा, एक तो हेटमायर की जगह पे पावेल को ट्राई कर सकते हो, रोमन पावेल को। दूसरा है कि आप इनकी जगह एक प्लेयर को संजू सैमसन को ट्राई कर सकते हो, या तो आप अखिल हुसैन की जगह पे या कोई और प्लेयर की जगह पे या काइल मायर्स की जगह पे। तो ये एक आपका तीन नंबर ग्रैंड लीग की टीम की बात करें तो वेस्ट इंडीज़ की तरफ से चार बैट्समैन को लिया हूँ, इंडिया की तरफ से तीन बैट्समैन को लिया हूँ। आप अक्सर देखते होंगे, मान लेते हैं कि वेस्ट इंडीज़ पहले बैटिंग करके 160 रन मारे, इनका पाँच ही विकेट गिरा, जबकि इंडिया पे इंडिया चेस करने में 160 रन बना दिए, इनका चार ही विकेट गिरा। इस तरह का मैच भी आपको देखने को मिलेगा और दोनों टीम भी वैसा ही है। आप उतना ज़्यादा वेस्ट इंडीज़ को वीक नहीं मान सकते और रिसेंट का हाल इनका ठीक ठाक है, टक्कर देने वाली टीम है। तो दोनों तरफ से विकेट भी गिरेंगे, रन भी बनेंगे और ज़्यादा फोकस मैं बैटिंग सेक्शन से किया हूँ। वैसे बॉलर मैं ज़्यादा इंडिया की तरफ से ले लिया हूँ, उम्मीद करता हूँ कि वेस्ट इंडीज़ का ही ज़्यादा विकेट गिरेंगे तो इनके बॉलर परफॉर्म करेंगे। जबकि सिफर्ट को रखा हूँ, आप वेस्ट इंडीज़ के फेवर में भी बना सकते हैं, इनके भी ज़्यादा बॉलर पिक करके आप ये मानकर टीम बना सकते हैं कि इंडिया का ज़्यादा विकेट गिरे, क्योंकि जब आप ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हो तो आपको यूनिक ही टीम बनाना होगा और यूनिक ही टीम आपको ग्रैंड लीग में टॉप करा सकता है। नॉर्मली जब आप टीम बनाते रहोगे तो आप ये मानो आपका कभी टीम विनिंग जोन में रहेगा, विनिंग जोन से बाहर होगा, आप ग्रैंड लीग में टॉप नहीं कर सकते हैं। तो आपको देखने से भी अंदाज़ा लग जाता है कि मेरा कहाँ तक यूनिक है। तो फिलहाल ये मैं चार फिलहाल मैं चार ग्रैंड लीग का टीम दिया हूं, जिससे आप टीम ज्वाइन कर सकते हो। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगा टॉस के बाद, क्योंकि न्यूज़ अपडेट आते हैं पिच रिपोर्ट के फाइनल में। फाइनल में ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की टीम दिया जाता है, जहां आप जिस टीम से आसानी से विन कर सकते हो। तो ज़रूर से ज्वाइन हो जाना मेरा टेलीग्राम। वीडियो को लाइक कमेंट कर देना। Okay, thank you.